Hey guys, इस वीडियो में मैं आप लोग बताऊंगा कैसे आप लोग Zoom Cloud Meeting App के अकाउंट को पर्मानेंटली डिलीट कर सकते हैं या Zoom Profile को पर्मानेंटली डिलीट कर सकते हैं तो मैं आप लोगो बहुत ही आसान तरीखा बताऊंगा बिल्कुल शॉर्ट वीडियो होगी जिए आप लोग बहुत आसानी से सीख जाएंगे कैसे Zoom Cloud Meeting App को पर्मानेटली डिलीट करते हैं तो चलिए चलते हैं डिलीट करते हैं Zoom Cloud Meeting App के अकाउंट को सबसे पहले हमें करना है जाना पड़ेगा किसी भी ब्राउजर में जो भी आप लोगों के मोबाइल में या फिर जो आप लोग यूज करते हो उसमें जाकर आप लोगों को सर्च करना है Zoom ठीक है तो यहाँ पर Zoom जैसे सर्च करेंगे आप लोग तो यहाँ पर क्या होगा कि फर्स्ट में तो एक option आएगा यहाँ पर जूम क्राउड मीटिंग एप के एप का लेकिन हमें यहाँ पर जाना है Zoom.us की website पर इस पर हम लोग क्लिक कर देंगे अब जैसे हम लोग इस पर क्लिक करेंगे तो क्या होगा कि यह website यहाँ पर loading होने देना हम लोगों को और इसके ब जालना है then sign in पर क्लिक करना तो मैं directly यहाँ Google account से मेरा account है तो यहाँ पर मैं directly Google account से login करूँगा. तो यहां पर यह क्या होगा कि अब loading हो जाएगा तो आप लोगों को यहां पर जो भी account delete करना है उस पर click कर देना है और जैसे आप लोग यहां पर click करेंगे तो यह यहां पर तो यह ऐसा आ जाएगा ठीक है तो आप लोग सोच रहोंगे यार बहुत सारे option show कर रहे हैं अब हमे क्या करना है तो मैं आपको बताता हूँ जैसे यहां पर एक option दिख रहा होगा एक meetings का option दिख रहा है ठीक है so meetings के option के बाद आप लोगों को यहां पर दिख रहा है एक account management का option दिख रहा है ठीक है so account management एक बार मैं आप लोगों फिर से बता देता हूँ यहां पर आप लोगों क meetings में जैसे click करेंगे so यह admin section में आएंगे तो account management दिखेगा उसके बाद उसके बाद जाना आप लोग account management के अंदर account profile में अब जैसे आप लोग account profile में आ जाएंगे so यहाँ पर आप लोगों को आपका account show कर रहा है ठीक है तो यहाँ पर आप लोगों को option दिख रहा terminate my account so इस पर आप लोगों को click करना तो यह पूछा are you sure to terminate your account क्या आप लोग अपना zoom cloud meeting app का account को delete करना चाहते है terminate करना चाहते है तो आप लोग yes पर click कर दीजिए और जैसे आप लोग yes पर click करेंगे तो यहाँ पर देखिए आप क्या show करता है मैं आपको बताता हूँ तो जैसे आप लोग यह बता रहा है हाँ terminate your account successfully तो यहाँ पर आप लोग का zoom cloud meeting app का account permanently delete हो चुका है so I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी